परिजय बच्चो, पॉलिथीन और उसके आश्चरे जनक उपयोगों के बारे में हम सभी जानते हैं इन दिनों पॉलिथीन की थैलियों का चलन बहुत है और ये विभिन रूपों और आकारों में मिलती है आज विशुभर में खर्बों की संख्या में पॉलिथीन की थैलियों का उत्पातन किया जाता है ज्यादा तर खुदरा विक्रेता पॉलिथीन फिल्म का उपियोग करते हैं क्योंकि ये सामान पहक करने का सबसे आमसाधन है पॉलिथीन की विशुभर में उपयोग के कारण इन थेलियों की जगा वस्तता कोई अन्य वस्तू नहीं ले सकती छापों वाली इन थेलियों का उपयोग किया जाता है और ये आकरशक रंगों, डिजाइनों और विभिन आकारों में मिलती हैं और आखों को बहुत भाती है पॉलिथीन बहुलकों का केवल एक उधारण है ऐसे बहुत से बहुलक हैं जिनका उपयोग हम अपने दैनिक जीवन में करते हैं इसलिए बच्चो आज हम बहुलकों के बारे में जानेंगे इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे बहुलकों को परिभाशित करना समबहुलकों और सह बहुलकों को परिभाशित करना बहुलकों का वर्की करण करना बहुलकन अभिक्रियाओं के प्रकारों की व्याख्या करना मुक्तु मूलक बहुलकन को परिभाशित करना अलग-अलग बहुलकों को समझना रबड की जानकारी प्राप्त करना बहुलकों के आणविक द्रविमान की गरना करना जैव निम्न करने ये बहुलकों को परिभाशित करना परिभाशा बहुलग बड़ी संख्या में छोटे अड़ों की संयोग से बने उच्च आणविक द्रविमान का एक योगिक होता है बहुलग आधोनिक रासायनिक उद्योग के मुक्के उत्वाथ हैं जो मौझूदा समाज की रीड का निर्माण करते हैं अपने तैनिक जीवन में हम प्लास्टिक की तश्टरियों, प्यालियों, मोटर गाडियों के टायरों और सीट कवरों, प्लास्टिक की थैलियों, बरसातियों, रेडियो, टीवी और कंप्यूटर के कैबिनेटों, कपड़े के भारी मात्रा में सिंथेटिक थागों, सिंथेट उधार बहुलक होते हैं. एक बहुलक है, जो एथिलीन के बहुलकं से प्राप्त होता है. एथिलीन अडूं एक लक इकाईयां कहलाते हैं. पुन्द्रा वृत्त संदचनात्म की इकाईयों के स्वरूपों के अनुरूप बहुलकों का दो विस्तरित श्रिणियों में विभाजन किया जाता है. संबहुलक एक यही प्रकार के एक लकों से निर्मित बहुलक संबहुलक कहलाते हैं. उधारण PVDF वाई निडिलीन फ्लोराइट से बनता है. सह बहुलक एक से ज़्यादा प्रकारों की एक लक इकाईयों से बने बहुलकों को सह बहुलक कहा जाता है. उधारण ब्योना S रबर एक, तीन, ब्यूटाडीन और स्टाइरीन से बनता है. सुरोत के आधार पर बहुलकों का वर्गी करण इस प्रकार के वर्गी करण में तीन उपश्रेणियां होती हैं. प्रकृतिक बहुलक प्रकृति में ज्यादा तर पेड़ पौधों एवं पशूस रोतों में पाई जाने वाले बहुलक प्रकृतिक बहुलक कहलाते हैं. उधारण पौलिस खाराइट्स प्रोटीन न्यूकलिक अमल और प्रकृतिक रबर पौलिस खाराइट की तरहा बहुलक न्यूकलिक अमल और प्रोटीन जो पिड़ पौधों एवं प्राणियों की विभिन जीवन प्रकृतिक बहुलक कहलाते हैं. अर्ध संशलेशित बहुलक इनमें से ज्यादा तर रासाइनिक रूप अंतरण कर प्राकृतिक रूप से पनपने वाले बहुलकों से लिए जाते हैं. उधारण सेलिलोस डाइएसिटेट संशलेशित बहुलक प्रयोक्षाला में तैयार किये जाने वाले बहुलकों को संशलेशित बहुलक कहा जाता है उधारण, पॉली एथिलीन, संशलेशित रबर, नाइलॉन, पीवीसी, एवं टेफलॉन बहुलकों का पनावट आधारेत वर्गी करान इस प्रकार के वर्गी करण के अंतरगत तीन उपश्रेणियां आती है रैकिक बहुलक, इन बहुलकों में लंबी एवं रेखिये श्रिंकलाएं होती है उधारण, पॉली वाइनिल, क्लोराइट और नाइलॉन शाकित श्रिंकला बहुलक इन बहुलकों में रैकिक श्रिंकलाएं होती है जिन की कुछ शाकाएं होती है उधारण, निम्न घनत्व पॉलिथीन एवं ग्लाइकोजेन तिरियक बद बहुलक इन बहुलकों का विर्चन, समान इस्थिती में दूई क्रियात्मक और त्री क्रियात्मक एकलकों से होता है और इन में मजबूत विभिन रैखिक बहुलक श्रंखलाओं के बीच सह संयों जगबंध होते हैं। उधारण, बैकिलाइट और मेलेमीन। बहुलकन के प्रकार के अनुरूप वर्गी करण। वर्गी करण के इस प्रकार के अंतरगत दो उपश्रेणियां आती हैं। योगच बहुलक एकलक इकाईयों का बढ़ती बहुलक श्रंखला में किसी उप उतपाद अणूं के विनाश के बगएर बार बार योग होता है। बहुलक के एकलक की तरह ही उसका अपना अनुभूती मूलक सूत्र होता है। एकलक आसम प्रिक्त योगिक होते हैं। आम तोर पर एथिलीन के व्यूतपन। उधारण पॉलियथिलीन योगज बहुलक दो अलग-अलग एकलकों के योगात्मक बहुलकन के मेल से भी प्राप्त हो सकते हैं। उधारण Buna S Sंगनन बहुलक इन बहुलकों का विर्चन दो अलग-अलग दूई क्रियातमक या त्री क्रियातमक एकलक किकाईयों के बीच पुंधरा वृत्थ Sंगनन अभिक्रिया से होता है. इस संगहनन बहुलकन अभिक्रिया की साथ साथ जल, एलकोहॉल या HCL जैसे सरल अडूं का हिरास होता है उधारण नाइलोन 66 का विर्चन वसात्मक यानि एडिपिक अमल से हेक्सामेथिलीन के संगहनन से होता है बहुलकों का आणवीक बलों के आधार पर वर्की करण इस प्रकार के वर्की करण के अंतरगत चार उपश्रेणिया आती है प्रत्यास्त बहुलक ये वे बहुलक हैं जिन में बहुलक श्रिंखलाएं दुरबल्दम अंतराणविक बलों के द्वारा एक दूसरे से बंधे होते हैं ये कमजोर बल बहुलकों को फैलने की छूट देते हैं श्रिंखलाओं के बीच कुछ तरियक बंद होते हैं जो बलों के निर्मुक्त होने के बाद बहुलकों को संकर्शन कर उनकी प्रारंभिक वस्था मिलाने में साहिता करते हैं उधारण वलकनी क्रेत रबर रेशे रेशे बनाने की प्रक्रिया में कामाने वाले बहुलकों में तनन सामर्थे एवं मापांक उच्च होते हैं हाइड्रोजन बंध जैसे आकर्शन के प्रबल अंद्रानविक बल होते हैं इन प्रबल बलों के कारण श्रिंखलाएं निविड संकुलित भी हो जाती हैं और क्रिस्टलिये प्रक्रिती प्रदान करती हैं उधारण नैलोन छियाज़ट ताप सुघटे बहुलक ताप सुघटे बहुलकों में व्याप्त अंत्रानविक आकर्शन बल संतुलित होते हैं इसलिए उन्हें गर्म कर आसानी से ढाला जा सकता है ताप सुघटे बहुलकों की श्रंखलाओं में तिरियक बंध नहीं होता उधारण पॉलिथीन एवं पॉलिस्टाइरीन में गर्म किया जाने पर दुरगल्निये हो जाते हैं और अगुलनशील ठोस द्रवेमान का निर्मान करते हैं बहुलक श्रंखलाओं को जोडने वाले बंधों के और आयामी नेटवर्क बनाने वाली बहुलक की विभन श्रंखलाओं के बीच विस्त्रे तित्त्रियक बंधता होती है खुधारण बैकलाइट बहुलकन अभिक्रियाओं के प्रकार योगात्मक बहुलकन अथवा श्रिंखला वृद्धी बहुलकन इस बहुलकन में बहुलकों का निर्मान एक ही प्रकार के एकलक अथवा भिन एकलकों के अड़ों के परस पर योग से होता है इस बहुलकन में एकलक एकाईयों का मुक्तमूलक जैसे किसी अभिक्रियाओं शील मद्धिवर्ती का वेहन करने वाली बढ़ती श्रिंखला से आनुक्रमिक योग होता है इसमें शामिल अभिक्रियाशील इस पिशीज की प्रकृती पर निर्भर योगात्मग बखुलकन तीन क्रियाविधियों से होता है मुक्तमूलक बहुलकन, कैट आयनिक बहुलकन और एन आयनिक बहुलकन संगनन बहुलकन अध्वा पधशा वृध्धी बहुलकन ये श्रंकला बध स्वातंत्र अभिक्रियावं से होता है हर पध में जल, अथ्वा, अल्कोहॉल जैसे सरल अणूं के हिरास के साथ दो दूई क्रियात्मक एकलक एकाईयों के बीच संगनन होता है और इससे बहुलकों का निर्पान होता है बहुलक एक पतवार ढंग से बनते हैं इसलिए इस प्रक्रिया को पद वृध्धी बहुलकन कहा जाता है मुक्त मूलक बहुलकन बहुलकन श्रंकला वृध्धी का आरंभ मुक्त मूलकों के द्वारा उन योगिकों के शरण से होता है जिन्हें प्रारंभग कहा जाता है उधारन एथिलीन का बहुलकन मुक्तुमूलक तंद्र के द्वारा होता है जब इसे एक हजार परमाणों के दाप पर किसी प्रारंभग की अल्प मात्रा के साथ गर्म किया जाता है जो शारित होकर मुक्त मूलकों को जन्म देता है मुक्त मूलक बहु लकन निम्निचरणों में होता है श्रंकला प्रारंभन इसमें प्रारंभक का अक्षरण होने के फल जरूब मुक्त मूलकों का विर्चन होता है मुक्त मूलक आर डॉट एलकीन एकलक के दुईबंद से जुड़ जाता है, जिससे एक बेहतर आकार के मुक्त मूलक का जन्म होता है श्रिंखला संचरण नए और अधिक बड़े आकार के मूलकों के साथ ओपर वर्णित अनुक्रम की पुन्ड़ा वृत्ती से ये अभिक्रिया आगे बढ़ती है एथिलीन की आनुक्रमिक एकाईयों के योग से श्रिंखलाएं तब तक संचरण करती रहती हैं जब तक की संयोजन या वेश्यम में उन्हें रोग नहीं देता श्रिंखला समापन बढ़ते बहुलकों की समापती पर ये मूलक अपने आप से एक हाईडोजन अड़ों को अलग भी कर सकता है श्रिंखला शाखन इससे श्रिंखला शाखन होता है पॉलिथीन पॉलिथीन सबसे ज्यादा उप्योग किये जाना वाला योगज पहुलक है आजकल दो प्रकार की पॉलिथीन तयार की जाती हैं और उनके कों अलग-अलग होते हैं अल्प घनत्व पॉलिथीन इसे डाई ऑक्सीजन या पैराउक्साइट की उपस्थिती में 350-570 केल्विन और 1000-2000 प्रमाउदा पर तयार गिया जाता है इस प्रकार तयार पॉलिथीन की एक शाखित श्रिंखला संदचना होती है शाखन के कारण अणवों की बंधने की शमता अच्छी नहीं होती और इसलिए इसका घनत्व और गलनांक न्यून होते हैं अल्प घनत्व पॉलिथीन रसाइनता अक्रिये या जड़ होती है ये कठोर किंदू लचीली और विद्धुत की अल्प जालग होती है इसका उप्योग सामानों के लिए पैकेज के रूप में बड़े पैमाने पर होता है इसका उप्योग बिजली के तारों के विद्धुत रोधन और खिलोनों के निर्माण में किया जाता है उच्छ घनत्व पॉलिथीन इसका उत्पादन एथिलीन के समनवयन बहुलकन से किया जाता है इसमें एथिलीन को सीगलर नट्टा की उपस्थिती में 330-350 केल्विन पर गर्म किया जाता है इस तरह तैयार इस पॉलिथीन में बहुलक अड़ों की रैखिक श्रंखलाएं होती है इन श्रंखलाओं की बंधने की उच्च क्षमता के कारण इस पॉलिथीन का घनत्व और गलनांक उच्च होते है उच्च घनत्व पॉलिथीन एक पारभासी बहुलक होती है ये रसायनता अक्रिये होती है किन्तो इसमें तनन सामर्थे, कठोरता और दररता अधिक होती है इसको प्योग पाइपों, बाल्टियों, कूड़ा पात्रों और अन्य घरेलू सामानों के निर्मान में किया जाता है पॉलिप्रोपीन प्रोपीलीन पॉलिप्रोपीन का बहुलक होता है इसका विर्चन सीद्गलर नट्टा की उपस्थिती में प्रोपीलीन को गर्म कर किया जाता है सामान्य मूलक श्रेंखला बहुलकन उच्च क्रिस्टलिये आईसो टैक्टिक पॉलिप्रोपीलीन का विर्चन करता है ये पॉलिथीन से अधिक द्रड और प्रबल बहुलक होता है इसका उप्योग वस्तर और खादे सामगरी की पैकिंग के लिए किया जाता है इसका उप्योग मोटर गाड़ियों के सीट कवरों, दरी के रेशों और रस्यों के निर्मान हेतू किया जाता है इसका उप्योग पानी के पाइपों और वाशिंग मशीन के पुर्जों के निर्मान के लिए किया जाता है पॉली टेट्रा फ्लोरो एथिलीन यानि टेफलाउन टेट्रा फ्लोरो एथिलीन अणूं पॉली टेट्रा फ्लोरो एथिलीन की एकलग इकाई होते हैं इसका निर्मान अमोनियम पेराउकसाइट की उपस्तिती में दाप के अधीन किया जाता है ये एक अती कठोर पदार्थ है जो ताप, अमल या ख्यार क्रिया का रोधी होता है ये बिजली का कुछ अलग है इसका अप्योग बरतन भाडों को अचिपकाओ यानि नोनस्टिक बनाने के लिए उन पर मुलंमा चड़ाने में किया जाता है इसका अप्योग सील एवं गैस्केट बनाने में किया जाता है जो दबावूं को जहिल सकते हैं इसका उप्योग उच्च क्षमता के विद्ध संयत्रों के लिए रोधन के रूप में किया जाता है। एक्रिलो नाइट्राइल के योगज बहुकलन से पॉली एक्रिलो नाइट्राइल बनता है। और कंबल बनाने में किया जाता है। श्रिंकला में एमाइट जोड से युक्त बहुलकों को पॉली एमाइट कहा जाता है। नाइलोन 66 ये वसात्मक एडिपिक अमल और हेक्सामेथिलीन डायमीन का एक बहुलक है। इसे बुनाई उपकरणों से किसी चादर या रेशो में ढ़ला जा सकता है। नाइलोन रेशों का तनन सामर्थे उच्छ होता है। वे कठोर और अपघर्शन रोधी होते हैं। वे सौभाव से लचीले भी होते हैं। इसका उपयोग ब्रिसल और ब्रशों के निर्बान में किया जाता है। नाइलोन छे ये कैप्रो लेक्टम एकलक से प्राप्त होता है। जल अबघटन के साथ छे एमीनो कैप्रोईक अमल में गर्म किये जाने और गर्म करना जारी रखने पर कैप्रो लेक्टम स्वाता संखनित और बहुलकित हो जाता है। जिसके फल स्वरूप नाइलोन छे पंता है। इसका उप्योग टायर के तारों, वस्त्रों और रस्यों के उत्पादन में किया जाता है। पॉलियस्टर वे बहुलक जिनमें इस्टर जोड़े होते हैं, पॉलियस्टर कहलाते हैं, ये बहुलक डायोल के साथ डाय एसिट के संगन बहुलकन क्रिया से तयार किये जाते हैं। टेरिलीन, डेक्रोन ये एथिलीन, ग्लाइकॉल एवं टेरीफिदेलिक, अमलिकी संगनन बहुलकन क्रिया से तयार किया जाता है। ये बहुलकन जिंक एसिटेट एवं अंजन ट्रायोकसाइड यानि एंटिमनी ट्रायोकसाइड युक्त उद्प्रेरक की उपस्थिती में 420 से 460 के ताप पर किया जाता है। टेरिलीन के रेशे दिर्ड, क्रीज रोधी, टिकाउ और अल्प आर्द्रता अफशोशन क्षमता वाले होते हैं। इसका उप्योग धवन और पहनने के कपड़ों, टायर के तारों और सीट बेल्टों के निर्मान में किया जाता है। प्रिती होती है। अल्प मान के बहुलकन वाले कोमल डेकिलाइटों का उप्योग बंधक सरेस के रूप में लकडी के तखतों पर परत जमाने के लिए वारनिश और प्रलाक्षियानी लेकर बनाने में किया जाता है। उच्युमान के बहुलकन से द्रड़ बेकिलाइट बनता है जिसका उप्योग कंखियां, फौंटेन पैन के पीपे, ग्रामोफोन के रिकॉर्ड्स, बिजली के सामान और कई अन्य वस्तुएं बनाने में किया जाता है। सल्फोनी कृत बेकिलाइटों का उप्योग, ग्रुजल को कोमल बनाने के लिए आयन विनिमे रेजिनों के रूप में किया जाता है। मेलेमीन, फार्मेल्डी हाइट बहुलक मेलेमीन और फार्मेल्डी हाइट के सह बहुलकन से मेलेमीन फार्मेल्डी हाइट बहुलक बनता है। मेलेमीन बहुलक बिलकुल सخت होता है और इसका उप्योग प्लास्टिक के बर्तन बनाने में किया जाता है। मेले मीन से बनी प्यालियां, तश्टरियां और अन्य वस्थुएं गिरने पर तूटती नहीं। प्राकृतिक रबर प्राकृतिक रबर कार्बनिक यॉगिक, पॉली आइसोप्रीन और कुछ अन्य कार्बनिक यॉगिकों तथा जल का मिश्रण होता है। ये कुछ पौधों से उत्पन्न दूधिया कॉलाइट लेटेक्स से मिलता है। इन पौधों में चीरा अर्थात इनकी चाल में एक चीरा लगा दिया जाता है। और उससे चिपकाउ दूधिया लेटेक्स का संग्रे किया जाता है। और फिर उसका शोधन कर रबर बनाई जाती है। रबर का वलकनी करण ये वो प्रक्रिया है जिसमें रबर में अधिक से अधिक तिरियक बंध ड़़े जाते हैं। और उसकी बनावट में परिवर्टन किया जाता है। जिससे इसके प्लास्टिक कुण में कमी आती है। इसका चिपकाउपन कम हो जाता है। इसमें कार्बनिक द्रव्यों के कारण होने वाले फुलाव को रोगने की शमता आ जाती है और इसके लचीलेपन में प्रिद्धी होती है. रबर को गंधक के साथ गर्म किया जाता है. इसका उप्योग मोटर गाड़ी के टायरों के निर्मान में किया जाता है. संशिलेशित रबर ब्यूटा डाइन अथ्वा उसके व्योथपन्नों के बहुलकन से प्राप्थ रबर संशिलेशित रबर कहलाते हैं. ये ताप रोधी, तेल और विलायक रोधी अधिक लचीले होते हैं और इन में अप घर्षन रोधन ख्षमता अधिक होती है. संशिलेशित रबरों का विर्चन नियोपरीन कलोरोपरीन के मुक्त मूलक बहुलकन से बनता है. ये ताप प्रतिरोधी होता है. ये वनस्पती एवं खनिज तेलों का प्रतिरोधी होता है. इसका उप्योग वहाग पट्टियां, गैस्केट और हॉस बनाने में किया जाता है ब्यूना एन ये एक, तीन, ब्यूटाडाइन और एक्रिलो नाइट्राइल के सह बहु कलन से प्राप्त होता है ये पेट्रॉल, तेल और कार्बनिक विलाइकों का प्रतिरोधी होता है किया जाता है बहुलकों का आणवेक द्रवेमान बहुलकों के निर्मान के दोरान बहुलकों की इश रंकलाओं की लंबाई उनके निकट पाए जाने वाले एक लकूं पर निर्भर करती है अभी क्रिया वाहिका में एक लकों की संख्या अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग होती है दूसरे स्थान की संख्या से भिन होती है इसलिए किसी बहुलक में विबन लंबाईयों की श्रंकला हो सकती है और यही कारण है कि आणविक द्रवेमान हमेशा आउसत के रूप में निकाला जाता है इस आउसत को भार आउसत आणविक द्रवेमान कहा जाता है इस प्रकार के आणविक द्रवेमानों के अनुपात को बहु परिक्षेपी सूचकांग यानि पॉली डिस्परसिटी इंडेक्स कहा जाता है प्राक्रितिक बहुलकों में PDI कमान इकाई होती है किन्तु संशलेशित बहुलकों में PDI कमान इकाई से बड़ा होता है PDI कव प्योग किसी बहुलक की एक रूपता के निर्धारन के लिए किया जाता है जैव निम्निनी करणिये बहुलक जैव निम्निनी करणिये बहुलकों को किन्वक उत्प्रेरित अभिक्रियाओं से छोटे टुकड़ों में तोड़ा जा सकता है इसके लिए आवश्चक किन्वक सुक्ष्म चीवों द्वारा तयार किये जाते हैं जैव निम्निनी करणिये बहुलकों के कार्बन कार्बन बंद किन्वक उत्प्रेरित अभिक्रियाओं के प्रती अक्रिये होते हैं और इसलिए वे खेर जैव निम्निनी करणिये होते हैं इन बहुलकों को जैव निम्निनी करणिये बनाने के लिए हमेश रंखलाओं में कुछ बंद डालने होते हैं ताकि ये किन्वकों द्वारा आसानी से तूड सकें किसी बहुलक को जैव निमनी करणिये बनानी के लिए, बहुलक में हाइड्रो लाइजेबल एस्टर गुरुप का अंतरवेशन सबसे उतक्रिष्ट विदी है। उधारण, अगर मुलक बहुलकन से गुजर रहे किसी अलकीन में एसिटल मिलाया जाए, तो बहुलक में एस्टर गुरुप का अंतरवेशन हो जाएगा। बहुलक में उपस्थित दुर्बल कणियों में प्राकिन्म उत्प्रेरित हाइड्रोलिसिस के प्रती सुग्राहिता होती है। पॉली हाइड्राक्सी ब्यूट्रियेट को बीटा हाइड्राक्सी वलरेट ये तीन हाइड्राक्सी ब्यूट्रिक अम्ल और तीन हाइड्राक्सी पेंटेनाइक अम्ल का एक सह बहुलक है इसका प्योग अस्थी विकलांगता को कम करने वाले उपकरणों के निर्मान और ओशदों के नियंतरित मोचन में किया जाता है। किनवकी क्रिया से इस बहुलक के निम्ननी करण के बाद PHBV के कैपसूल में बंद ओशद मुक्तो होता है। क्या आप चानते हैं? पॉलिथीन का केवल सड़ना शुरू होने के लिए 450 वर्ष की अविशक्ता होती है। फिर इसके पूरी तरह सड़ने में 50-80 वर्ष और लग जाते हैं। बोतल बंद पानी का जो मूले आप चुकाते हैं, उसका 90 प्रतिशत अंश प्लास्टिक की उस बोतल पर खर्च होता है। जबकि केवल 10 प्रतिशत का खर्च आपको मिले पानी पर आता है। दुनिया भर का मत से उद्योग, भारी मात्रा में पॉलिथीन का कच्रा महा समुद्रों में भेगता है। पैकेजिंग, प्लास्टिक के जालों, डोरियों और प्लवन शील पदार्थों समेत हर वर्ष, डिर लाक टन, कच्रा, पानी में डाला जाता है। सारांच आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संख्षेप में तोहराएं। एक बहुलक भारी संख्या में सूख्ष्म अडूओं के योग से बना उच्च आणविक द्रवेमान का योगिक होता है। योगज बहुलकों में बहुलक की बढ़ती श्रंखला में किसी भी उप उत्पाद अणों के हिरास के बगएर एक लग इकाईयों का बार बार योग होता है। संख्यनन बहुलक दो अलग अलग दूई क्रियात्मक अथवा त्री क्रियात्मक एक लग इकाईयों के बीच पुंद्रा वृत्त संख्यनन अभी क्रिया से बनते हैं। जिन बहुलकों में बहुलक श्रिंखलाएं आपस में दुर्बलतम अंतराणविक बलों से जुड़ी रहती हैं। वोनें प्रत्यास्त बहुलक कहा जाता है। ताप दुर्ड पहुलक अलप आणविक द्रवेमान अर्ध द्रवे पहुलकों से बनते हैं। जो किसी साचे में गर्म करने पर दुर्गल्निये बन जाते हैं और एक अग्वलनशील कठोर पिंड बनाते हैं। श्रंखला के एमिट बंद वाले बहुलक पॉली एमिट कहलाते हैं। प्राक्रितिक रबर कार्बनिक योगिक पॉली आईसुप्रीन और कुछ अन्ने कार्बनिक योगिकों तथा जल के मेल से बनता है। जैव निम्ननी करणिये बहुलक किणमक उतप्रेरित भिक्रियाओं से छोटे छोटे टुकडों में तूट सकते हैं। इसके लिए आविश्यक किणमक सुक्ष्म जीवों के द्वारा उतप्रन किये जाते हैं।